दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तिक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले घंटे को भी दबा ले क्योंकि हम लाते रहते हैं ने ने बिजनस आइडियाज और नेनी जनकारी केवल आपके तो नमस्कार दोस्तो आप देख रहे हमारा चैनल जिसमें हम आपके लिए ने ने बिजनस आइडियाज लेके आते हैं तो आज का बिजनस आइडिया एक ऐसा बिजनस है जिसे आप अपने घर से भी शुरू करके असानी से काफी पैसा कमा सकते हूँ ये बिजनस एक लगू द्योग बिजनस है जिसमें आपको ना ज़्यादा इंवेस्टमेंट चाहिए ना ज़्यादा स्पेस चाहिए ना ही कोई आपको कोई experience चाहिए इसे आप असानी से जब मरजी शुरू कर सकते हैं साल भर चलने वाला ये बिजनस जिसके बारे में हम आपको आज बताने वाले हैं तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखें और कोई भी पॉइंट बीच में से skip ना करें क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही फायदमन होने वाली है तो दोस्तों ये जो बिजनस हम आपके लिए लेके आए हैं ये आप ऐस अस्टार्टप बिजनस इससे शुरू कर सकते हैं और ये स्मॉल बिजनस में आता है तो ये बिजनस है नोटबुक मैनुफेक्शनिंग बिजनस मदलब नोटबुक रिजिस्टर कॉपी किताब बिजनस सभी तरह का इससे आप कॉपी रिजिस्टर बना सकते हैं तो चलिए बताते हैं कि इसमें रॉव मटेल क्या यूस होता है और मैनुफेक्शरिंग कैसे होता है और प्रॉफिट मार्जन क्या क्या होते है तो दोस्तों सबसे पहले इसमें आपको चाहिए होता है पेपर और इसका ओपर वाला टाइटल गता जिसमें आपका नाम और आपका ब्रैंडिंग वगारा लिखा होता है तो जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि यह है पेपर के सैंपल और ये है आपका title का sample तो इसमें आपको basic requirement ये दोनों चीजों का होता है आपका paper जितने मर्जी GSM का हो सकता है जैसे जैसे इसका quality बढ़ता जाता है वैसे वैसे इसका rate भी बढ़ता है normally ये जो paper का quality है ये आपको 50 से 52 से 60 रूपीस के बीच मिल जाता है तो अगर इसका title का बात करते हैं हम जिसमें उपर आपका branding और नाम वगरा लिखा होता है तो ये title आपको तकरीबन जो छोटी copy का होता है वो डेर्ड रूपे से लेके दो रूपे तक का बढ़ता है और A4 notebook जो बड़ा register है उसका आपका तकरीबन तीन रूपे के आसपस बढ़ता है जैसे जैसे आपका ये बढ़ता जाता है size notebook का वैसे वैसे इसका rate भी बढ़ता है आपका quality के साब से भी इसका rate सारा vary करता है आप जैसे का भी इसका printing करवाना चाहते हैं वैसे का इसमें printing हो जाता है इसका paper का बात करें तो paper में जैसे आपका single line होता है double line होता है three nine होता है आपका math वाला line होता है वो सारे इसमें printing हो जाते हैं अब जैसे का भी printing चाहोगे आपको वैसे का market से available हो जाएगा और इसका raw material easily हर जगा available है ये नहीं कि ये आपको किसी particular city में मिलेगा या कहीं जगा सस्ता मिलेगा इसे आप हर जगा खरीज सकते हैं और ये video end तक ज़रूर देखें क्योंकि हम इस video के end में आपको raw material और machinery के supplier का भी सारा contact देंगे कि आप किन से खरीज सकते हैं और किन से आपको सस्ते rate में मिलेगा तो चलिए अब देखते हैं इसके manufacturing process के बारी में कि notebook बनता कैसे है कैसे इसका production होता है क्या क्या चीजे इसमें requirement होती है production के लिए और कैसे इसको accurately हम product बना सकते हैं तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक fully automatic model जिसमें आपका three in one machine है जिसमें stitching, folding और squaring होता है मतलब आपका notebook पे ले stitch होगा stitching के बाद उसका back square folding होगा और end में उसका back square होगा back square होने के बाद आपका end में cutting process आएगा cutting में जिसमें आपके notebook का finishing आएगा और end में आपका shrink wrapping होगा जिसमें आप notebook pack कर सकते हो और end में आपका product तियार होगा तो चलिए देखते हैं कि कैसे manufacturing होती है कुछ जैसा कि आप देख रहे हैं ये है हमारा fully automatic 3-in-1 notebook stitching, folding and squaring machine इसमें सबसे पहले हम देख लेते हैं इसका program कैसे work करता है fully automatic touchscreen model है ये इसमें आपने notebook का size, कितने कितने centimeter में मुझे paint चाहिए कितना मुझे fold चाहिए, कितनी speed चाहिए, edge squaring कितने में चाहिए मुझे, वो सारा आप setting कर सकते हो जैसे कि आप front screen में देख रहे हो, इसमें सारे features available है आप इसमें setting अपने हिसाब से करके accurately notebook को produce कर सकते हो इसमें आपको accurate काफी product रहते हैं, आपको कोई भी मदलब, आपको इसमें कोई भी accurate labor की जूरत नहीं है नॉर्मल आदमी कोई भी इसमें काम कर सकता है और easily कर सकता है बिना कुछ ज़्यादा सीके भी तो जैसे ये देख रहे हैं कि हम इसमें सारा program setting कर सकते हैं और देखें कैसे भी program set हो रहा है, तो चलिए अब देखते हैं इसमें manufacturing कैसे होता है हमने सबसे पहले notebook को एकठा इस table पे रख देना है table के पर रखने के बाद एक एक करके हम notebook को आगे आगे दखेलते जाएंगे यह automatically pinning station पे जाएगा notebook को लेके और उसके बाद folding station पे जाएगा और end आपका squaring station से बाहर निकलके आपका notebook produce हो जाएगा तो जैसे कि आप देख रहे हैं, जैसे हम आपका process start करते हैं तो यह automatically notebook को आगे लेके जाएगा आगे ले जाने के बाद यह automatically जितने जितने centimeter आपने डाले होगे उतने उतने centimeter पर ही आपका pinning होगा pinning होने के बाद आपका automatically यह folding station में जाएगा folding station के बाद end में आपका back square होगे तो देखते आपके कैसे इसका machine work करता है ले बाद जादे के बाद के में जाएगे लेगा झालवार में जड़ा थी मैं जड़ाब उया झालवा रारी आढ राई लारी आपाद कर दो दो आए निए गड मैं दूश हर दो पार्ण जञ़ा पार्ण झाल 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 कुछ जैसा कि आप ने देखा कि ये था फुली आटोमाटिक मेशीन जिसमें आपका नोटबुक सारा त्यार होके बाहर आता है और सिर्फ इसमें आपका एंड में कटिंग का प्रोसेस वह जाता है तो अब ये जाते हैं कटिंग आपके safety sensors होते हैं हाथ आगे हो तो machine नहीं चलता जैसे आप देख रहे हैं वीडियो में इसमें कठी notebook रखी हुई है इनको आप cutting करके accurately मतलब finishing ला सकते हो double double notebook होता है उनको इसमें cutting करके single में convert किया जाता है और final product त्यार किया जाता है आप देख सकते हैं कैसे इसमें आपका cutting हो रहा है कैसे कैसे क्या क्या प्रोसेसे involved होते हैं और क्या क्या बटन दबाग कर आपका cutting का process complete होता है बदरी के ओिक हो। उपका फ्र्टाइ को-दर्टा-उडब जैसे आपने देखा कि कटिंग करने के बाद कैसे इसका फिनिशिंग बढ़िया आ जाता है नोटबुक का और सिंगल सिंगल में कैसे कनवर्ट होता है तो अभी इसका प्रोसेस आता है नोटबुक को पैक करने का पैकिंग का प्रोसेंस होता है कि इसको लैमिनेशन वाली और लॉंग लाइफ तक मशीन जो आपकी नोटबुक्स है वो कहीं पड़े भी रहे तो कोई दिक्कत नहीं आता और इसमें सेल भी इसली हो जाती है नोटबुक्स तो ज्यादा तर जो मैनुफेक्शिर से वो इस मशीन का यूज करके अपने नोटबुक को रैप करके ही अपन में सेल होने के लिए रेडी है अभी देख लेते हैं इसका प्रॉफिट मार्जन ये क्या क्या प्रॉफिट होता है नोटबुक मैनुफेक्शिरिंग में और और आप पर मंथ कितने की अर्निंग कर सब्सक्राइब तो चलिए मैं बताता हूं कि इसका प्रॉफिट रिपोर् तो एक केजी का कॉस्ट आ जाता है आपका 56 रुपीस और आपका एक केजी के बीच जो 20 रुपीस वारी नोट बुक है वो 7 तो 8 पीस बन जाते हैं तो अगर हम उसका 1 केजी पे आपका एलेक्टिशिटी और लेबर कोस्ट चार रुपे मानते हैं और इसाथ में अगर हम टाइ है और यही एक केजी आपका होल्चेल में 85 रुपीस पर केजी सेल आउट होता है तो अगर हम एक प्रॉप फेट मार्जन देखते हैं एक केजी पे तो हमारा लंसम 17 रुपीस क्यास पसा जाता है तो एक दिन में अगर हम 50 केजी भी प्रोड्यूस करते हैं 50 केजी के नोट ब हमारा घुपी करते हैं तो हमारा 6800 प्रॉप एक दिन का निकल जाता है और इसी को अगर हम परमंत का देखें तो हमारा 22,40,000 अराम से प्रॉफिट मार्जन आ जाता है मुनाफ़ा है और आप इजली सारा बिजनेस रन कर सकते हैं तो दोस्तों यह अपने वीडियो देखी है नोटबुक मैनुफेक्शरिंग बिजनेस के बारे में बहुत ही इजी बिजनेस है असानी से आप शुरू कर सकते हैं आप इसमें जिसना भी आपका इंवेस्टमेंट है उसके हिसाब से शुरू कर सकते हैं मैनुफेक्शरिंग के पास छोटे से लेके बड़े तक सारी मेशीन्स है अगर आपका बजट कम है तो आप इसे कम बजट में शुरू कर सकते हैं और अगर आपका बजट जारा है तो आप फुली आटोमेटिक मेशीन्स लेके जारा के कंट्रेक्ट कर सकते हैं और इनसे मशीन पर्चेस करके अपने बिजनस को असानी से शुरू कर सकते हैं बिजनस शुरू करने की प्रॉपर गाइडेंस इनके दवारा दी जाएगी और कैसे कैसे बिजनस करना है उसके लिए सारा अवेलेबिलिटी भी ये प्रोवाइट करव झाल झाल झाल